हे गाइस, आज की video mein main aapko बताऊंगा कैसे आप अपना जो वॉलेट को इनएक्टिव की प्रॉब्लम है वो सॉल्व करोगे। गाइस, यहाँ पे मैक्सिमम केस में बहुत सारे यूज़र को जो paytm wallet inactive है वो एक्टिव नहीं कर पा रहे हैं, दिन किसी का एक्टिव है तो वो पेमेंट नहीं सेंड कर पा रहे हैं। तो आज के इस video में गाइस मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको भी paytm wallet inactive है, अभी भी आपने एक्टिव नहीं किया है, तो कैसे उससे सेंड मनी करोगे देन रिसीव मनी करोगे। क्योंकि गाइस यहाँ पे मुझे एक यूज़र ने कमेंट किया कि सर हमें हमारा जो वॉलेट है वो इनएक्टिव है और अभी एक्टिव नहीं हुआ है, देन मैं फिर भी kyc यहाँ पे नहीं हुई है, मेरी फुल kyc भी नहीं हुई है, तो कैसे मैं paytm से सेंड मनी करूँगा देन रिसीव मनी करूँगा। तो आज के video में मैं आपको इसी बारे में बताऊँगा कि कैसे आप यहाँ पे सेंड मनी करोगे देन रिसीव मनी करोगे। तो उसके लिए गाइस सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, वो paytm एप्लीकेशन का है, तो वहाँ से आप paytm एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। देन फिर आप paytm को ओपन कर लेना है। अब मेरे पास मैंने जो paytm एप्लीकेशन है वो यहाँ से ओपन कर लिया है। इस पर आपको आईडी बना लेना है, सिंपल सा है, मोबाइल नंबर डालना है, देन वेरीफाई हो जाना है। उसके बाद में आपको करना क्या है, यहाँ पे ऊपर पे आपको एक सर्च बार का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। गाइस यहाँ पे मैं बिना kyc के आपको सेंड मनी करके दिखाऊंगा। आपका वॉलेट इनएक्टिव है उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, या फिर एक्टिव है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको आज ऐसा तरीका बताऊंगा जिसकी मदद से आप बिना यहाँ पे वॉलेट activate के भी send money then receive money कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको लिखना है भीम, भीम लिख के UPI, उसके बाद में इस तरीके से सर्च कर देना है। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा भीम UPI का, तो इस पे आपको क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पे ऊपर में एक सेटिंग्स का यहाँ पे दिखाई देगा, तो इसको भी आपको ओपन कर लेना है। देन कुछ इस तरीके से आपका जो पेमेंट मेथड है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे गाइस आपको पेमेंट सेटिंग यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। देन यहाँ पे आपको देखना है कि आपका जो अकाउंट है वो जुड़ा नहीं होगा। मेरा यहाँ पे paytm पेमेंट बैंक है, देन यहाँ पे बैंक ऑफ इंडिया है। तो आपको करना क्या है गाइस कि आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट ऐड करना है। अब बैंक अकाउंट ऐड कैसे करना है, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐड अनदर बैंक अकाउंट का, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करना है। गाइस मैंने इसमें ऑलरेडी दो बैंक अकाउंट ऐड कर रखा है, तो ये दिखा रहा है आपका, इसमें नहीं दिखाएगा। उसके बाद में यहाँ पे आपको बहुत सारी बैंक मिल जाएगी। जो भी बैंक आपका मोबाइल नंबर जुड़ा है बैंक में और paytm भी उसी नंबर से बना है, उसको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो मैं SBI को सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद में कुछ इस तरीके का यहाँ पे इंटरफेस आएगा। बैंक हमारी लिंक सक्सेसफुल हो चुकी है गाइस। उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस, ये मेरी जो बैंक है वो क्यों लिंक हो गई, क्योंकि मेरी जो बैंक ऑफ इंडिया है उसकी UPI I already बनी हुई है, then State Bank of India है उसकी भी UPI I already बनी हुई है। तो अगर आप फ़ोन पे यूज़ करते हो, गूगल पे यूज़ करते हो, तो आपकी UPI ID add हो जाएगी।
अगर आपकी फ़ोनपे और गूगल पे यूज़ नहीं करते हो तो आपको कुछ इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस आएगा। यहाँ पे गाइस आपको करना क्या होगा कि यहाँ पे जो इंटरफेस है इसको आपको फिलअप करना होगा। आप यहाँ पे तभी आगे बढ़ पाएंगे जब आपके पास एटीएम होगा। अगर आपके पास एटीएम है तो बिना किसी kyc के और देन इनएक्टिव वॉलेट के भी आप मनी ट्रांसफ़र कर पाओगे और उससे रिसीव कर पाओगे। यहाँ पे एटीएम के लास्ट के छः डिजिट आपको डाल देना है। एटीएम की जो भी मंथ है वो यहाँ पे डाल देनी है, देन ईयर यहाँ पे फिलअप कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे जो प्रोसीड वाला बटन है इस पे आपको प्रोसीड कर देना है। जैसे ही प्रोसीड करोगे गाइस आपके सामने एक ओटीपी आएगा, ओटीपी ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। देन वहाँ पे आपको अपना जो यूपीआई पिन है वो बना लेना है। हो सके चार अंक का पूछे या फिर छः अंक का पूछे तो आप अपने हिसाब से यूपीआई पिन बना लेना है। अब आपने यूपीआई पिन बना लिया है, देन फिर बैक आना है और आपको paytm की होम स्क्रीन पर आ जाना है। अब आप आपका जो बैंक अकाउंट है गाइस वो ऐड हो चुका है, आपने यूपीआई आईडी भी बना ली paytm की। अब आपको पेमेंट करना है, तो पेमेंट करने के लिए गाइस आपको करना क्या है, यहाँ पे जो भी आप पेमेंट करना चाहते हो उससे कर सकते हो। ऊपर ही आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेंड मनी का। इनमें से जिस भी ऑप्शन से आप पेमेंट करना चाहते हो वो कर सकते हो। लाइक बैंक अकाउंट हो गया, टू सेफ हो गया, या फिर मोबाइल, या फिर स्कैन एंड पे। तो यहाँ पे गाइस मैं मोबाइल से करूँगा तो मैं मोबाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे आपको यूपीआई आईडी एंटर कर देनी है, जैसे कि फ़ोन पे की, गूगल पे की, या फिर अदर यूपीआई आईडी एंटर कर देना है। आप चाहे तो बैंक अकाउंट से भी भेज सकते हैं। मैंने यूपीआई आईडी यहाँ पे एंटर कर दी है, आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ गया है। यहाँ पे गाइस ऑलरेडी अगर आपने पेमेंट किया था तो यहाँ पे दिखाई देगा, मैंने बहुत सारा पेमेंट किया है इस यूपीआई आईडी से। आपको मैं दिखा रहा हूँ गाइस कि अगर आपका इनएक्टिव वॉलेट है, एक्टिव नहीं है, आपने मिनी kyc भी नहीं है, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ये मेरी गारंटी है। उसके बाद में यहाँ पे नीचे एक पे वाला सेक्शन आपको देखने को मिल जाएगा गाइस। यहाँ पे पे वाला सेक्शन है नीचे, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में जो भी अमाउंट आप सामने वालों को भेजना चाहते हैं वो यहाँ पे एंटर करना है। देन मैसेज में आप कुछ भी यहाँ पे टाइप कर दीजिए। नीचे सिलेक्टेड बैंक का ऑप्शन आएगा, तो जो भी आपने बैंक अकाउंट ऐड किया था, लाइक मेरा paytm पेमेंट बैंक है, बैंक ऑफ इंडिया है और ये स्टेट बैंक मैंने आपके सामने ही यहाँ पे जो है वो ऐड करके आपको दिखाया है। तो मैं क्या करूँगा कि मैं सिर्फ paytm पेमेंट बैंक से ही भेजूंगा, तो मैं पे वाले सेक्शन पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे पासवर्ड को एंटर करता हूँ। यहाँ पे ऑटोमेटिकली पासवर्ड मैंने एंटर कर दिया, यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे सेंड मनी हो चुकी है, यहाँ पे राइट का टिक लग चुका है गाइस, और यहाँ पे हमें कैशबैक भी मिल चुका है। तो गाइस इसी तरीके से आप भी बिना किसी kyc के सेंड मनी कर सकते हो, रिसीव मनी कर सकते हो। मैं स्क्रैच कार्ड को यहाँ पे स्क्रैच कर लेता हूँ, हो सके मुझे कोई यहाँ देख सकते हो पच्चीस रुपये का मूवी वाउचर मिला है।
तो गाइस अगर आप भी इसी तरीके से पेमेंट करते हो तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। देन आप बिना kyc के भी यहाँ पे जो वॉलेट है वो एक्टिव करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप इस तरीके से पेमेंट करके यहाँ पे आप लाभ उठा सकते हो paytm का। जैसे कि हम नॉर्मली फ़ोन पे गूगल पे यूज़ करते हैं, उसी तरीके से इसे यूज़ करना है। अब गाइस यहाँ पे लाइक आपने पेमेंट भेज दिया तो अब आपको देखना कहाँ है, तो आपको देखना है यहाँ पे मैसेज वाला एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा ऊपर। यहाँ पे मैसेज का यहाँ पे आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। देन हमने अभी रिसेंट में पेमेंट किया था तो वो यहाँ पे ऊपर का ऊपर यहाँ हमें शो कर देगा। देख सकते हो यहाँ पे शो कर रहा है, यहाँ पे इस पे क्लिक करना है। देन देख लेना है कि आपका जो पेमेंट है वो हुआ है या नहीं हुआ है। मेरा पेमेंट यहाँ पे हो चुका है, तो आप देख सकते हो मैंने एक रुपये भेजा था तो यहाँ पे पेड दिखा रहा है। यहाँ पे बैंक का नाम आ जाएगा कि किस बैंक में हमने भेजा है। मैंने यहाँ पे बैंक ऑफ इंडिया में भेजा है, paytm पेमेंट बैंक से।
वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लेना।